हाँ पत्तकार बंदू आप सबसे नमस्का बहुत बहुत होली की बदाईयों मैं पूर्व सांसत और चार बार के विधायर श्री अतीक अहमत जी की छोटी बहन आईशा नूरी अब लोगों को बाइक अब लुद्ध पूर्व सांसत अती कैमत जी की मैं छोटी भेहन आईशा नूरी हूं कि बता है कि मुद्ध ये है सर की तीन बजे रात में हम तीनों को उठा लिया था इलावाद कि पुलिस ने कूछ ताज के लिए तीन चार दिन हम लोगों को वहां रखा गया उस समय से हमारी हमारा स्वास बहुत खराब चलना है बोलने में भी मुझे बहुत दिक्कत हो रही है जैसा कि आप लोगों को आवाज से पता चलना होगा अब उसी के अंदर हमको बहुत टॉर्चर किया गया और यह कहा गया कि STF की अधिकारी अमिताब यश जी और पुलिस प्रशासन हमारे बड़े भाई अतीक अहमत भूत पूर सांसत और तीन दफ़ा चार दफ़ा विधायक हो चुके और हमारा चोटा भाई अश्रफ जो बरेली में है बहुत दिन से जेल में उन दोनों को चर्चित जो हत्याकान इलहाबाद में हुआ है उसमें पूश्टाच के लिए उनसे जेल से निकाल के उनकी उनका इंकाउंटर किया जा सकता है हम फ्रांसवर के बहाने पूश्टाच से जैसे भी और वहां पर हमको टॉचर करके यही कहा जा रहा था कि वो एस्टीफ से बच नहीं सकता सरम आप लोगों से जो हमारे पर गुजरी है वही बता रही हूं पूरा और यही टॉचर किया जा रहा था हमारी भावी शाहिस्ता परवीन जो मेयर के लिए जिनको प्रत्याशी बनाया गया है मेयर है अभिलाशा नंदी नंदी जी ने हमारे भाई से करीब 5 करोड रुपया उधार लिया था और जब हमारे भाई साहब सांसर जी गए जेल में तो न वो उनका हम अपनी भाबी शाहिस्ता परवेन के साथ गुज्रात अपने भाई से मिलने गये थे तो भाई साहब ने यही कहा था कि शाहिस्ता नंदी से हमारा उधल पैसा मंगवा लो कि हम और शाहिस्ता परवीन साथ गये थे तो भाई सामने सामनी ही कहा था कि शाहिस्ता नंदी से हमारा पैसा मंगबा लो नंदी जी ना तो हमारा फोन उठा रहे हैं ना हमसे बात हो पा रही है तो जब ये मेयर घोशित प्रत्याशी म्रात मेयर प्रत्याशी घोशित हुए जब से इन्होंने बस्पा जौइन किया है तब से अभिल आशा नंदी कि जिस तरह से उनको समर्थन मिलना कंपेंड में वे जा रही है करीब 2 महीने से जा रही है भाईयों हमारी आवाज आप लोग इसलिए हमारी भावी को फसाया गया कि साजिश में थी, आप लोग जा के दे सकते हैं भाईयों, उनके घर का एक बाहर का रास्ता है जीना, एक बाहर का जीना है, जिससे उनके बच्चों के पढ़ाने के लिए टूटर जाया करते थे, और बच्चों के दोस्त जाया करते थे, हमारी भावी को अंदर रहती थी या कंपेंड में चली जाती थी नीचे, और उपर की जीना अलग है, बाहर से एक है, एक अंदर से है, तो मेरी भावी को नहीं पता होता था कि मेरे बच्चों के पास कौन दोस्त है बाब आ रहे हैं, शायस्ता परवीन को, और उनको इस चुनाओ ना लड़ने पाए, शायस्ता भावी ये उनकी आपसी बात थी, सांसत साहब की और नंदी जी की, वो आपसी बात भावी साहब हमारे सामने भावी से कर रहे थे सार, पुलिस क्या कह रहे हैं, हम कुछ नहीं जा रहे हैं, चार दिन से वहां पर थे, मेरी बच्छी, चोटी और ये हमारी चोटे भाई एशरफ की पत्ती है के रहा है हम लोग इस कदर टॉर्चर किये हुएं कि हम कुछ नहीं कह सकते हमारा सवास को बता रहा हो जो मुखमंत्री जी का बयान आ गया था उस समय हमने आप लोगों की चैनल के माद्यम से हाउस का देखा था उनके उख्साने पे लोगों से चैनल के माद्यम से हम मुखमंत्री जी से भी ये पराठना करेंगे कि हमारे दोनों भाईयों की सुरक्षा का जिदमा ले हो अगर उनके उपर कोई अपराद जब तक घोशित नहीं हो सकता वो अपरादी नहीं है सर वो चार बार विधायक और एक बार सांसद रह चुके हैं उनके साथ भारी समर्थन है अगर राजनीदी करना विधायक बनना सांसद बनना अपराद होता है तो यहीं अपराद हमारी भावी ने भी कर दिया कि मेयर का इलेक्षन लड़ेंगी हम आपके चैनल के मात्याम से यह गुहार लगा रहे हैं मुखमंत्रीजी से भी और प्रशासन से भी कि हमारे भाईयों को जो पूछताच करना हो इस चर्चित हत्याकान में वो वीडियोग्राफी अभी तक उनकी वीडियोग्राफी होती है वो इस जेल में किसी लिए उनको सुप्रीम कोट के ओर्डर से वो गए है जेल से निकाल के अधिकारी है यह और उस समय मीडिया के चैनल से हमने भी देखा था जबी हत्ता करन वा था उस समय हाउज में विधान सबा में मुखमंतरी जी को शरी अखिले जी ने बहुत उकसाया था यह बयान के लिए और मानिवर मुखमंतरी जी ने ये बयान दिया अब इस बयान से एमिताब यश जी को पूरा-पूरा मौका मिल गया पूरा पूरा मौका मिल गया सरम लोग बहुत परिशान है हमारे दोनों भाईयों की मुकमंत्री जी से भी पृषासन से भी और आप के चैनल के माध्यम से भी हम यह गुहार लगाना चाह रहें कि हमारे दोनों भाईयों की सुरक्ष्टा की जिमा लिया जाए हमारी भावी को साजिश में मुकदमा लगाया हमारी भावी के प्रिशासन ने फसाया सर नंदी ये जो अभिलाशा जो दस जो दस साल से मेयर रह रही है इनकी साजिश है कि शाहिस्ता को इसमें फसाद हो जिस ये एलेक्शन नड़ पाए अभिलाशा नंदी की नंदी जी की पत्नी जो है जो इस वक्त मेयर है इलहाबाद की उन्होंने वो किसी तरह नहीं चाहिए नहीं कि हमारी भावी मेयर के लिए इलेक्शन नड़े नंदी जी ने हमारे बड़े भाई से उधार लिया था जब हम तो लोग एक समय में यह सब हम नहीं बता सकते सर मैं बता रही हूं आप लोग और से सुनिये जब महाम और भावी गुजरात मिलने गयते एक दफ़ा भाई साब के पास तो भाई सामने मेरे सामने का शाहिस्ता नंदी से मेरा पैसा मंगवा लो जी उधान लिया था जी उधान लिया था हमारे बच्चे हमारा घर परिवार एक तरह हमें अपने भाईयों की जान की चिंता है जर किसी साजिश लगती आप उसकी किसी से को चार दिन से मैं बता रही हम लोग को चार दिन से वहां रखा गया था हमारी हमारी भावी से भी कोई कॉटेक्ट नहीं हो पाया सर हमारे उपर इतना दुख पड़ा है हमारे सारे मकान गिराय जा रहा है हमारे बच्चे घर से बेघर है चार बच्चे हमारे दस दिन से पता नहीं कहांते दो बतीजी हमारे हम लोग को पता ही नहीं था आप लोग कैसा सवाल सर जो हम से बता सकते हैं मैंने पेपर नहीं देखा हमारे से चानकारी पे सी अपर बच्चे कुछ निवस दिखाया था मुझसी नियूस कुछ नहीं सुनी चाहर रही जब कि चार दन तक इंका पता ही नहीं था मैं अपने माई के में थी, वहाँ पे आती है प्रसाशन और स्टेफ आले टीम, हम लोग के उठा के बहुत टॉर्चर करके ले जाती है, अगर नहीं चलो भी तो गन दिखा के और ये करके बहुत परिशान किया, मेरे चार बच्चे चोटे चोटे हैं, मैं अपने माई के में रएची हूं, और यहीं कह रही थी कि अगर नहीं चलोगी तो तुम्हारे जेट को जान का खोथ खत्रा है, मेरे चार चोड़े बच्चे वो देख रहे थी बहुत परिशान किया उनके सामने वो रमीत कुमाई शर्मा यूपी प्लीस और स्टीएफ अमिताब यश्कर के थे उन्हों ने बहुत जी दोनों तीम थी बहुत परिशान किया वहां ले गई तो बहुत टॉर्शर किया कि अग मारे पती और जेट को जान से जी आप से जानना क्या चाहा रहे थि लो लोग यह हैं जियाए कि उननका बेटा है Except अंतिया बचाकि उसे कॉझत होई क्युक है रहा हें पर हम लोग क्या बता कि हम तो अपने defense buddy कि यह लोग भे हमारे साथ ही ही थी हम तीर्हों एक साथ ह अगर नहीं बताओगी तो हम जान से मार देंगे तो महलाओं को ऐसा करना चाहि कह साथ अचे इस तो आपता रहे हैं यस असड निफारी की आप में असर है याज नहीं याप पता सकती है यह हम रहते ही कि आप भाया ही याज आप कौन है क्वाही याज मुश्वा visitor ही जी गन दिखाया है कि हाँ जान से मार देगा नहीं बताओगी तो जब भावी कहा है असर कहा है जब हम लोग जानती नहीं हम लोग क्या बताएं जी एक साल होगे हमको गए नहीं बस एक दो बार गए उसके बाद गए ही नहीं सर आप सवाल कर रहे से उनके परिवार में उस वक्त कुछ आपस में बहुत लड़ाई चल लही थी सर उनको जेल से बाहर चांटफर करने भी लोग साजिश परच रहे हैं जो कि पुलिस उस परिवार में उस समय हमने आप लोगों के वीडियो में देखा था कि वो आपस में परिवार में बहुत सब्सक्तिक दुश्वनी चल लही है और वो जो जिनकी हंत्या हुई है वो हमारे भाई की गवाही में नहीं थे बलके उनका किसी समय किट्नैप हुआ तसल उनकी आप में ले लीजिएगा आप हम आ दिया जाते हैं आप लोगों से डाउनलोड करें आमार उजलाय और पाएं खबरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें